कि उत्तर प्रदेश में निकाय चुनावों पर हाइकोट ने अपना फैसला दे दिया है हाइकोट ने अपने फैसले में प्रथम जिष्टिया जो यूबी सी आरफ्षण था उसको गलत माना है और जो नोटिफिकेशन जाले किया गया था उसको रद कर दिया है आए हम बात करते हैं हमारे बीच है राजसवाद संसा हर्णाथ सिंग यादव जी कि इसके क्या माइन हो सकते हैं और सरकार का क्या अगला कदम हो सकता है जी बताइस कि भारती जंता पार्टी का सबका साथ सबका निकास सबका विश्वास और सबका साथ उसी के अरू हमारा हर कदम चाहिए निकाय चुनाओ को लेकर के आरक्षण की विवस्था बना करके उत्तर पदेश सरकार ने नोटिफिकेशन जारी किया था कुछ लोग हाई कोर्ट चले गए जो आरक्षण के विरोधी हैं और हाई कोर्ट के द्वारा यह जो जग्मिंट दिया गया है मेरी द्रश्टी में उचित नहीं है बहुत दुरबाद ये पौन रहे है और मैं व्यक्तर तोर से अभी मेरी प्रदेश के अपने पार्टी से अभ प्रतनित देते हुई देने के बाद ही चुनाव करना चाहेगी ऐसा मेरा विश्वास है संसत जी जैसा आपने कहा कि अभी पार्टी से आपकी बात नहीं हुए है कुल मिलाकर हाई कोर्ट का मानना है कि अगर सरकार चाहे चुनाव करा सकती है लेकिन उसमें OBC आरच्छन नह का मास्क देखे नराश करने की विचार नहीं होगा है जैसा मे ने कहा करते हूए पार्टी आगे विचार करें तो होगा ऐसा मेरा पूरा विश्वास है आरक्षण के साथ ही चुनावाँ होना चाहिए ऐसा मेरा अपना मत्राइब सांसर जी जैसा कि कहा जा रहा है कि जो जारी किया गया सरकार ने जान भूच कर ओवी सी के आरच्षण में ज्यादा लिच्छट की दिखाई बहुत सी सीटों को घेर जरूरी ओवी सी आरच्षण कर दिया गया जिसके खलाप लोग हाई कोट गए तो क्या मानते हैं सरकार यह सब्सक्राइब को फोकस करके चुना लगा जाए जिसको अभी हाई कोट ने नकाल दिया है कि दखे यसा तो बिल्कुट सही नहीं है यह कहना है पूरी इमंदारी के साथ जो बीसी का कोटा बनता है उसी रहे साब से सारी सीटों को आरक्षण किया गया था और एक बीच में कि वैवधान आया है हाई कोट के नड़े के बाद तो इस वैवधान को भी के बारे में पार्टी बैट करके विचार करेंगे उसका रास्ता निकालेगी सही तो यह थे राजसावाज संसर्थ हरना सिंग अदर जी जो कि आज के हाई कोट के जो नेने आया है निकाय चुनाव के उपर उसको उससे सहमत नहीं है उनका कहना है कि उनकी पार्टी कटिवद्ध है कि सभी बर्गों का जो निया संगत और समयदान में आरच्छन की विवस्ता है उस विवस्ता के अनूप ही चुनाव कराए जाए आगे का जो भी नेने होगा वो पार्टी इस तर पर बड़ आपके